Hello everyone, my name is doctor Lalit. I welcome you all in the Testbook super coaching. आज के सेशन में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि csir net के एस्पिरेंट जो तैयारी कर रहे हैं या करना चाह रहे हैं उनको कौन सी गलती नहीं करनी चाहिए। तो ये सब डिस्कशन रहेगा। ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट हैं जो कुछ कॉमन गलतियां कर देते हैं during their preparation, during their exam, जो कि उनको एग्जाम में एक नुकसान पहुंचा सकती है। तो कौन-कौन सी मिस्टेक्स हैं, कौन-कौन सी गलतियां जो हमें नहीं करनी चाहिए, चलिए डिस्कशन करते हैं। पर उससे पहले मैं आपसे डिस्कस करता हूं बहुत इंपॉर्टेंट एक सेल के बारे में। सेल का नाम है Golden Harvest Sale और ये सेल हमारी ऑन है 14 से 15 अप्रैल तक on the occasion of Baisakhi. ये सेल क्या है मैं आपको बता देता हूं। देखिए, एक टेस्ट बुक पास जिसको आप लोग सब लोग जानते हैं, पास का मतलब यह है कि अगर आप पास लेते हो टेस्ट बुक का तो आप टेस्ट बुक में कोई भी टेस्ट सीरीज को जो है ज्वाइन कर सकते हो, इररिस्पेक्टिव ऑफ कि वो किस पर्टिकुलर एग्जाम के लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हो। आपकी फैमिली में भी कोई मेंबर है तो भी, और वो किसी दूसरे एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहा है तो भी वो इस पर्टिकुलर पास से उस एग्जाम की टेस्ट सीरीज को एक्सेस ले सकता है। और ये टेस्ट सीरीज आपको मिल जाती है 18 मंथ की केवल 269 रुपीज में। एडिशनली अगर आप ललित पास जो है कोड यूज करते हो तो you can get extra discounts. तो देर मत करिए, जल्दी से जल्दी इस सेल का फायदा उठाइए और इसको आप लोग जो है लीजिए। दूसरी एक इंपॉर्टेंट सेल है, वो है स्पेसिफिकली उन स्टूडेंट के लिए जो csir net की प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं और एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं आने वाले जून के लिए। तो हमारी सेल का नाम है सुपर प्रीमियर लीग सिलेक्शन का ऑलराउंडर। ये भी हमारी 14 से 15 अप्रैल तक जो है एक हमारी लीग चल रही है। अगर इसको आप ज्वाइन करना चाहते हो और आप जो है csir net का कोर्स बाय करना चाहते हो तो ये आपको मिल रहा है 55 प्लस 25% डिस्काउंट पर, यानी कि कोर्स जो है आपको मिल जाता है 5999 में फॉर 3 मंथ। इसके साथ अगर आप ललित पी कोड यूज करते हो तो you can get extra discount. ये तो हो गया हमारी सेल, हमारी लीग के बारे में। अब हम बात करते हैं वो गलतियां जो किसी भी csir aspirant को भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। सबसे पहले मैं बात करता हूं पहली गलती, हमारे रिवीजन को, हमारे कंसेप्ट को रिवाइज ना करना। देखिए, बहुत सारे ऐसे कंसेप्ट होते हैं हमारे एग्जाम में, हमारी जो 13 यूनिट्स हैं अगर हम उनकी बात करें, या फिर नॉर्मल बाकी और अगर csir जो एस्पिरेंट है जो तैयारी कर रहे हैं उनकी जो पर्टिकुलर यूनिट्स हैं, हर एक यूनिट में कुछ हमारे बेसिक कंसेप्ट होते हैं जो हमारे बड़े क्वेश्चन बनाने में हेल्प करते हैं। बड़े क्वेश्चन का मतलब मोस्टली जो 4 मार्क्स के क्वेश्चन होते हैं उसको बनाने में हमारी हेल्प करते हैं। तो ऐसे कंसेप्ट को आप बहुत फ्रीक्वेंटली रिवाइज करिए, उनको एक बार पढ़ने के बाद मत छोड़िए, क्योंकि जितनी बार आप किसी कंसेप्ट को रिवाइज करते हैं उस कंसेप्ट पर आपकी कमांड उतनी ही अच्छी होती जाती है। और अगर हम लोग इसको रिवाइज नहीं करेंगे तो धीरे-धीरे हमारी कमांड जो है वीक होती जाएगी। और क्वेश्चन जब आता है जहां पर 4 ऑप्शंस में से 2 ऑप्शन बहुत ही क्लोज आपको दिखते हैं तो वहां कंफ्यूजन आपको हो सकता है। तो इसलिए ये गलती बिल्कुल मत करिएगा, don't forget to revise the concept. Second, हम बात करते हैं टाइम मैनेजमेंट की।
देखो, हर एक स्टूडेंट की लाइफ में चाहे वो प्रिपरेशन कर रहा हो या फिर एग्जाम में बैठा हो, दोनों जगह पर टाइम को मैनेज करना बहुत जरूरी है। अगर आप प्रिपरेशन में टाइम मैनेजमेंट नहीं करेंगे तो हो सकता है कि बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक आप नहीं कवर कर पाओ, ना ही उनको अच्छे से कंसेप्चुअली थोरोली पढ़ पाओ। तो जब हम प्रिपरेशन कर रहे हैं तब भी हमें एक प्रॉपर शेड्यूल बनाना चाहिए, एक प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट हमें करना चाहिए। दूसरा, एग्जाम की भी मैं बात करूं, एग्जाम में यूजुअली हमारे तीन सेक्शन होते हैं और तीनों सेक्शन के मार्क्स जो हैं वो अलग-अलग होते हैं। हम लोग वहां पर भी जो सेक्शन जितना स्कोर कर रहा है, लेट्स से मैं एक सब्जेक्ट, एक सेक्शन की बात करता हूं, मेरा सेक्शन सी है जो ऑलमोस्ट 50% जो है मार्क्स कैरी करता है। अगर मेरा 200 नंबर का पेपर है तो 200 नंबर में से 100 नंबर मेरे सेक्शन सी कैरी कर रहा है और बाकी के 100 नंबर मेरे सेक्शन बी और सेक्शन ए कैरी कर रहे हैं। या मैं ऐसा कह दूं कि 50% जो है वो हमारा कवर कर रहा है सेक्शन सी, 30% हमारा कवर कर रहा है सेक्शन बी और 20% हमारा कवर कर रहा है सेक्शन ए। तो हमें एग्जाम में उन सेक्शन को सॉल्व करने के लिए अपना टाइम भी उसी के अकॉर्डिंग डिवाइड करना चाहिए। लेट्स से हमारा 3 आवर्स का एग्जाम है तो हम लोग 90 मिनट यानी कि just half of the total time हम एक पर्टिकुलर सेक्शन को दें, सेक्शन सी को दें, और उसी के अकॉर्डिंग हम सेक्शन बी और सेक्शन ए को टाइम दें। और सबसे जरूरी चीज कि हम सबसे पहले उस सेक्शन के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना स्टार्ट करें जिस पर हमारी कमांड है, जो हमारे सब्जेक्ट के हैं, और उसके बाद हम लोग उस पर्टिकुलर सेक्शन की तरफ मूव करें जिस सेक्शन हमारा जो कि थोड़ा सा वीक भी हो सकता है। तो टाइम मैनेजमेंट जरूरी है आपके प्रिपरेशन के टाइम भी और आपके एग्जाम के टाइम भी। नेक्स्ट हम लोग बात करें मॉक टेस्ट। ये इतना इंपॉर्टेंट है, किसी भी फाइट को अगर आप लड़ने जा रहे हो, आपको पता ही रहेगी फाइट में एग्जैक्टली होगा क्या, तो फिर आप हो सकता है कि आप उस फाइट को लूज कर जाओ। तो बेहतर है कि अगर आपको किसी एग्जाम में बैठना है तो आपको पता होना चाहिए कि एग्जाम आता कैसे है, पैटर्न क्या है, क्वेश्चन किस तरीके के पूछे गए हैं, और ये सब करने के लिए जरूरी है आपका मॉक टेस्ट को देना। तो मॉक टेस्ट को छोड़ने की गलती कोई ना करे, किसी भी टेस्ट को छोड़ने की गलती कोई ना करे। बच्चे यूजुअली क्या करते हैं कि बस कंसेप्ट को पढ़ते जाते हैं, पढ़ते जाते हैं, क्वेश्चन नहीं बनाते हैं। एग्जाम में अगर आपको नहीं पता होगा कि क्वेश्चन कैसे आएंगे तो बहुत टफ होगा पहली बार उन क्वेश्चन को देखना, उन क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना, ऑल्दो हमें कितना भी हमारा कंसेप्ट जो है वो क्लियर है। नेक्स्ट मैं आपसे बात करता हूं वो है निगेटिव मार्किंग। हम लोग क्या काम करते हैं, जब हम मॉक टेस्ट दे रहे होते हैं घर पर, तो अब हम सोचते हैं कि इसके मार्क्स तो जुड़ेंगे नहीं, तो हम लोग वहां पर जो है अगर नहीं भी क्वेश्चन आता है हम उसको अटेम्प्ट कर लेते हैं और धीरे-धीरे ये हमारी हैबिट में चला जाता है। और यही गलती हम एग्जाम में जाके करते हैं, जिस क्वेश्चन में हमें कंफ्यूजन है उस क्वेश्चन को भी अटेम्प्ट करने की कोशिश करते हैं, टाइम भी खराब करते हैं और क्वेश्चन गलत भी हो जाता है।
मेरा एक मानना है कि एग्जाम में जब आप किसी क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर रहे हो तो जितना जरूरी आपको उस क्वेश्चन का सिलेक्शन है जिसको आपने अटेम्प्ट करना है, उतना ही जरूरी आपको यह भी पता होना चाहिए कि कौन सा क्वेश्चन मैंने सॉल्व नहीं करना है, मैंने छोड़ना है, ये मेरा टाइम भी खराब करेगा, निगेटिव मार्किंग भी देगा। तो निगेटिव मार्किंग ना करने की हैबिट डालें और ये गलती भी भूल कर ना करें। एंड लास्टली स्टे हेल्दी। आजकल वेदर भी चेंज हो रहा है, अगर गलती से आप बीमार पड़ गए तो आपका एक वीक दो वीक जो है चला जाएगा और बाद में आप रिग्रेट करते रहोगे। तो इसलिए रोज रेगुलर बेसिस पर थोड़ा बहुत योगा प्रैक्टिस करें, थोड़ा बहुत अपने आप को जो है अपना टाइम, अपने पूरे दिन का कुछ परसेंटेज ऑफ टाइम अपनी हेल्थ के लिए दें, क्योंकि सब कुछ खरीद सकते हैं, हेल्थ नहीं। तो ये सारी चीजें हैं जो आपको फोकस वे में देखनी है, करना है, और कुछ गलतियां जो मैंने आपको बताई हैं नहीं आपको करनी है। अगर आप ऐसा करेंगे तो एग्जाम में आप अच्छे एक हेल्दी माइंड के साथ जाएंगे और एक हेल्दी स्ट्रेटेजी के साथ जाएंगे, ठीक है। और स्ट्रेटेजी तो बहुत ही जरूरी है। तो ये था आज के हमारे इस क्विक सेशन में एक guidance from my side. Thank you everyone, keep learning, bye bye.